हेलो स्टुडेंट्स यह हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अम्डी दानिश मैथमेटिक्स केलासेश और मैं आपका टीचर इंजिनियर अम्डी दानिश सर देखिए दोज देखिए स्टुडेंट्स हमारा आगला कोशन है 50 नमबर 1 प्लस 10 स्क्वाइर थीटा इन्टु 1 प्लस टोट इस्ट्वाइट एस एक्साइब तेटा माइनस साइन पर पावर व्षुड टीटा देखिए इसको हम साविद करना है इसको प्रूब डैट का गॉष्टन है एकसरखाइज 8A टिर्गुंगी का इसको कैसे सॉल्ट करेंगे हम सबसे पहले ले लेंगे LHS ले लिए यह 1 plus 10 squared theta है Plus 1 plus cot squared theta है देखे इसको क्या करेंगे 1 plus 10 squared theta यह होता है हमारा 6 squared theta देखे यह 1 plus cot squared theta यह होता है को सेख स्क्वाइट ठीटा ये हो गया अब देखिए नीचे हम इसको ले जाएंगे नीचे ले जाएंगे ये वन बाई को स्क्वाइट ठीटा हो जाएगा ये वन बाई को स्क्वाइट ठीटा हो जाएगा ये नीचे जाएगा तो वन बाई देखिए ये नीचे जाकर को स्क् सんと पहले संथ श्क्राइब सब्सक्राइब अगल Tobie सब्सक्राइब RHS लेकर भी, LHS लेकर भी हम सावित कर सकते हैं, RHS लेकर भी सावित कर सकते हैं, और LHS, RHS दोनों लेकर भी सावित कर सकते हैं, देखिए, तो यह हो गया, 1 minus sin square theta को पहले लिख दिये, इसको cos square theta को लिखेंगे, 1 minus sin square theta, देखिए, ऐसे लिख सकते हैं, उसके बाद, उसके बाद ह यह 1 by देखे यह अंदर into हो जाएगा तो यह हो जाएगा sin square sin square theta minus sin per power 4 theta देखिए आरेचेस आ गया इसको अंदर cos square theta को लिख दिये 1 minus sin square theta अब इससे इसमें into कर दीजे वो आजाएगा हमारा रेचेस प्रूब हो गया रेचेस आ गया लिखेंगे proved, देखिए यह हमारा proved हो गया question, अब अगला question हम आपको बताने जा रहा है, अब अगला question बताने जा रहा है दोस्तों देखिए देखिए, अगला question है हमारा अगला हमारा question है, 10 theta 10 theta divided by 1 plus 10 square theta का whole square plus cot theta divided by 1 plus cot square theta का whole square is equal to sin theta into cos theta, हमको यह proof करना है तो देखिए कैसे proof करते हैं हमको यह proof करना है देखिए question है, हमारा 10 theta divided by 1 plus 10 square theta का whole square plus cot theta divided by 1 plus cot square theta का whole square is equal to sin theta into cos theta, तो इसको हम proof करते हैं, देखिए देखिए देखिए, इसको proof करते हैं कैसे तो क्या करेंगे, LHS लेंगे देखिए, LHS ले लेंगे सबसे पहले, यह है हमारा 10 theta divided by 1 plus 10 square theta का whole square देखिए, plus इसको लिख देंगे यह है हमारा cot theta divided by 1 plus cot square theta का whole square देखिए, हमारा यहां पर लिखेंगे अब इसको 10 ही रहने देंगे देखिए, हमारा होता है 1 plus 10 square theta 1 plus 10 square theta यह होता है 6 square theta का whole square हो जाएगा cot theta देखिए, 1 plus cot square theta 1 plus cot square theta यह हमारा होता है cos square theta यह cos square theta का whole square theta हो जाएगा तो देखिए, अब हमारा हो जाएगा हो जाएगा 10 theta divided by 6 4 theta अब क्या करेंगे हम यहाँ पर आगे हम देखिए, क्या करते हैं देखिए, इसके बाद इसको क्या करेंगे, इसको लिख देगे हम, sin theta, sin theta by cos theta देखिए, यहाँ पर cos theta लिख दिए 10 को sin theta by cos theta इसको सेख को लिख देएगे सेख theta into sec cube theta सेख q theta देखिए, q theta 3, 1, 4 सेख हो जाएगा देखिए, तो इससे हमको फायदा क्या होगा हम बताते हैं cos theta into sec theta 1 हो जाता है देखिए, इसको भी लिख देएगे हम cos theta by sin theta cot को cos theta by sin theta लिख देएगे तो हो जाएगा हमारा sin theta sin theta यह cosec 4 है ना ते इसको cosec into cosec q theta लिख देएगे cosec q theta इससे फायदा होगा हमको फायदा क्या होगा देखिए फायदा हमारा क्या होगा कि यह हमारा यह sin theta into cos theta 1 हो जाएगा अब उपर में लिखते हैं देखिए अब हमारा हो गया sin theta यह sin theta होगा देखिए 1 हो गया cos theta into sec theta 1 1 आई यह sec q theta यह 1 into sec q theta बचा प्लस देखिए यह cos theta divided by cos theta cos theta divided by देखिए यह sin theta into cos theta 1 हो गया 1 into यह cos theta बचा cos q theta अब देखिए हम क्या करेंगे यहाँ पर इसको उपर देजाएंगे यह sin theta ही रहने दीजिए sec को उपर देजाएंगे तो cos q theta हो जाएगा यह cos q theta हो जाएगा प्लस cos theta को रहने दीजिए cos sec को उपर देजाएंगे तो यह sin q theta हो जाएगा देखिए sin q theta हो गया अब sin theta cos theta हमारा common लिजे sin theta into cos theta common ले लेंगे तो sin theta बाहर आ गया यहां से cos theta बाहर आ गया तो यह cos square theta बचा इसमें cos बाहर आ गया sin एक बाहर आ गया तो sin square theta बचा देखिए sin square theta बचा यह sin theta into cos theta हुआ cos square theta plus sin square theta यह 1 होता है तो हमारा हुआ sin theta into cos theta आ गया RHS हमारा आ गया तो हम लिखेंगे RHS RHS proved देखें हमारा RHS आ गया प्रूब लिख दिये देखें अब अगला question हम बनाने जा रहा है देखें अगला हमारा question है 17 17 में question क्या है sin to the power 6 theta plus cos to the power 6 theta is equal to 1 minus 3 sin square theta into cos square theta यह question हमारा पूछा गया question है कहां यह हमारा पूछा गया है CBSC 2007 में पूछा हुआ question है देखें इसको solve करते हैं तो सबसे पहले हम LHS लेंगे LHS लेकर solve करेंगे यह CBSC में पूछा गया question है 2007 में तो LHS लेंगे देखें LHS ले लिए sin 6 to the power sin per power 6 theta 6 power है sin to the power 6 theta plus cos to the power 6 theta हमको साबित करना है 1-3 sin square theta into cos square theta यह CBSC 2007 में पूछा गया question है तो देखें इसको कैसे साबित करेंगे तो हम इसको क्या करेंगे सबसे पहले देखें इसको सबसे पहले क्या करेंगे इसको लिखेंगे sin square theta का whole q देखें 2-3-6 plus cos square theta का whole q देखें aq plus bq बना लिए तो हमारा होता है देखें हमारा होता है aq plus bq का फर्मूला होता है देखें यह होता है a plus b a plus b a plus b उसके बना होता है हमारा a square a square का whole square a square plus b square minus a b sin square theta into cos square theta देखें यह हो जाएगा a plus b into a square b a square minus a b यह होता है तो हमारा क्या होगा देखें यह होने के बाद हमारा हो जाएगा यह value sin square theta plus cos square theta 1 हो गया अब यह हो गया हमारा sin square theta थीटा का whole square, देखिए, sin square theta का whole square, यह हुआ हमारा cos square theta का whole square, minus sin square theta into cos square theta, यह हुआ, देखिए, यहाँ पर हम क्या करेंगे अब, यहाँ पर, देखिए, a square plus b square, a square plus b square का फर्मूला तोड़ दीजे, तो a square plus b square पर इसको, तो क्या होता है, a plus b का whole square, a plus b का whole square, minus, देखिए, 1 into कुछ भी into होगा, वही होगा, तो a, यह a square, यह b square, a square plus b square का फर्मूला होता है, a plus b का whole square, minus 2ab, sin square theta into cos square theta, यह a square plus b square पर तोड़ दीए, और यह मेरा minus sin square theta into cos square theta, देखिए, sin square theta plus cos square theta, यह 1 होता है, तो यह 1 का square minus, देखिए, 2, 1, 3 हो जाएगा, 3 sin square theta into cos square theta, इसको लिख सकते हैं, 1 minus 3 sin square theta into cos square theta, RHS हमारा prove हो गया, देखिए, यही पर हमारा साबित हो गया, अब अगला question हम आपको बताने जा रहे हैं, अगला question बताने जा रहे हैं, देखिए, अगला हमारा question है, 17, 17 का दो number, question क्या है, sin square theta, sin square theta plus cos power power 4 theta is equal to cos square theta plus sin power power 4 theta, देखिए, इसको कैसे solve करेंगे, तो हम क्या करेंगे, देखिए, इसको क्या करेंगे, LHS लिखेंगे, देखिए, LHS लिखने के बाद इसको solve करेंगे, तो हम इसको LHS लिखेंगे, देखिए, LHS लिखेंगे सबसे पहले, तो हम LHS लिख लिए, LHS, sin square theta plus cos power power 4 theta, देखिए, इसको साबित करना है, कैसे करेंगे, तो इसको हम sin square theta plus, इसको लिखेंगे, cos 4 का, cos square theta, cos square theta का whole square, देखिए, cos square theta का whole square लिख देगे, तो इससे हमको फाइदा होगा, तो फाइदा अवस्य होगा, देखिए, इससे फाइदा होना चाहिए, यहाँ पर लिख दिये, देखिए तो यहाँ पर हम यह लिख सकते हैं तो उसके बाद क्या करेंगे अब इसको क्या करेंगे देखिए इसको कॉस स्क्वाइट ठीटा का होल स्क्वाइर है तो इसको तोड़ देंगे तो हम क्या करेंगे साइन स्क्वाइट ठीटा इसको लिखेंगे वन माइनस साइन स्क्वाइट ठीटा का होल स्क्वाइर पॉस स्क्वाइट ठीटा को लिखेंगे अब दखिए ये हो गया हमारा sin square theta ये a minus b का whole square a square minus 2ab plus b square sin square theta देखिए ये हो गया sin a square minus 2ab plus b square ये हो जाएगा तो देखिए ये हो गया हमारा sin square theta plus 1 ये हो गया हमारा 2 sin square theta इसको फिर हम sin square theta को 1 minus cos square theta में इसको तोड़ देखिए तोड़ देखिए तोड़ देखिए ये sin to the power 4 theta होगा देखिए ये तोड़ने के बाद क्या होगा देखिए ये हो गया sin square theta plus 1 ये minus 2 ये plus 2 cos square theta plus sin 4 theta देखिए इससे इसमें भी इसमें भी इंटू कर दिये तो अब हमारा ये हो गया देखिए sin square theta यहां पर देखिए 2 cos है तो यहां पर cos'll here θα दो सकते हैं देखिए दो एक में से माइनस वन ये minus one साइड में लगा दिए ये इससे ब्राइकेट देदीजिए यह 2 में से 1 गया देखिए यहाँ पर क्या किये इसको फाइलाद दिये इसको कौस स्कॉय ठीटा कौस स्कॉय ठीटा लिख दिये लिख देने के बाद इसके साथ कर दिये ब्राइकेट में 2 में से 1 गया माइनस 1 अब पलस यह हो जाएगा साइन टु दी पावर 4 ठीटा आ गया कॉस स्क्वाइड थीटा प्लस साइन टु दी पावर फूर थीटा देखिए यह आ गया हमारा आरेचेस आ गया आरेचेस आ गया हम लिखेंगे आरेचेस आरेचेस प्रूप देखिए इसका अब एक कुश्चन और बचा 17 का यह 17 है देखिए अगला कुश्चन है हमारा कॉसेक पर पावर फूर थीटा माइनस कॉसेक स्क्वाइड थीटा इस इक्वल टू कॉट पर पावर फूर थीटा प्लस कॉट स्क्वाइड थीटा देखिए इसको हम बनाते हैं कैसे करेंगे देखिए देखिए तो इसको सबस बचेट लेंगे हैं लेचेज लेते हैं लिए कोई से कवर फो??? माइनस कोई से ए्ष्क्य उस्कौय हैँ यहाँ पर स्वायल लिखतिए लिखने के बाद यहाँ पर से स्व्क्वाइट फिटा कममन लेदे दोनके दोने मेंसे तो यह बजाएगा हमारा कॉजिट स्क्वाइट ठीटा इधर बचेगा इधर माइनस वन बचेगा देखिए यह हमारा कॉसेक स्क्वाइट ठीटा है तो इसको लिख दीजिए अब इस कॉसेक स्क्वाइट ठीटा को पहले दोलों में से कॉसेक स्क्वाइट ठीटा कोमन ले लिए तो इधर कॉसेक स्क्वाइट बचा इधर minus 1 बचा अब इस cosec square theta को लिख दीजिए 1 plus cot square theta लिख दिये अब ये cosec square theta minus 1 ये cot square theta हो जाएगा ये cosec square theta minus 1 ये cot square theta हो गया अब into कर दीजिए तो ये हो जाएगा cot square theta plus cot 4 theta ये होगा हमारा RHS prove हुआ देखिए इसी के साथ अपना वीडियो समाप करता हूँ अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को subscribe पीजिए और bell icon दवाईए thank you